Welcome guys, welcome to my channel. आज हम लोग एक नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे जिसका नेम क्या है, linkagebetweenenvironmenteconomy। कि ऐसा क्या रिलेशनशिप जो है इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ के बीच में और environment के बीच में पाया जाता है जिसकी स्टडी करनी बहुत इंपॉर्टेंस रखती है। और ये environment Economics का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। क्या होता था पहले, हम क्या करते थे, हमारा किसी भी economy में लगा लो आप, सिर्फ किसी एक economy की बात नहीं थी, सबका फोकस क्या होता था, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को इंक्रीज़ करना। क्योंकि इकोनॉमिक एक्टिविटी क्या होती है, प्रोडक्शन एक्टिविटी, कंजप्शन एक्टिविटीज़। आप इनको जितना इंक्रीज़ कर रहे थे उतना आपका प्रोडक्शन बढ़ रहा था, आपकी इनकम बढ़ रही थी। तो सबका फोकस क्या था, सिर्फ ये कि किस तरह से आप इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को बढ़ाकर प्रोडक्शन को इंक्रीज़ करो, प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज़ करो, नेशनल इनकम को बढ़ाओ। ठीक है, कि किस तरीके से आप इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ की हेल्प से प्रोडक्शन को इंक्रीज़ कर सकते हो, प्रोडक्टिविटी को इंक्रीज़ करते थे और क्या करते थे हम, अपनी नेशनल इनकम को बढ़ा हुआ दिखाते थे कि हमारी नेशनल इनकम क्या है, किसी भी economy की बढ़ गई। लेकिन क्या हुआ, हमने देखा कि हमने एक तरफ नेशनल इनकम को बढ़ा लिया क्योंकि हमने प्रोडक्शन किया है, हमारी नेशनल इनकम बढ़ गई, लेकिन हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटी, इकोनॉमिक एक्टिविटी मान लो प्रोडक्शन, आपके प्रोडक्शन करने से आपने कुछ ऐसा प्रोडक्ट बनाया जिससे क्या हुआ, environment में बहुत ज़्यादा क्या हो गया, पोल्यूशन हो गया। अब पोल्यूशन हो गया, इस पोल्यूशन से environment तो हार्म हुआ ही हुआ, लेकिन साथ-साथ क्या होता है, बहुत सारी बीमारी, जैसे बहुत से हेल्थ इश्यूज हो जाती हैं। जैसे देखा जाता है ना कि environment में क्या है, एयर पोल्यूशन होने की वजह से लोगों को सांस लेने में दिक्कत है, उनको हेल्थ प्रॉब्लम आती है, उनका डॉक्टर का खर्चा क्या है, बढ़ जाता है। तो हमने देखा कि जितनी एक तरफ हम इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को बढ़ा रहे थे तो दूसरी तरफ कहीं ना कहीं हमारा environment भी क्या हो रहा था, अफेक्ट हो रहा था। अब फिर ये समझा जाने लगा कि हम इन दोनों को इकट्ठा पढ़ते हैं। इकट्ठा क्यों पढ़ते हैं, एक तरफ आपको इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ से ये पता लगेगा कि आप environment को कितना हार्म कर रहे हो और किस तरीके से आप इकोनॉमिक पॉलिसीज से environment को ख़राब होने से बचा सकते हो, क्योंकि आपका environment का जो स्टैंडर्ड है वो भी तो डिक्रीज़ नहीं होना चाहिए ना, क्योंकि जितना ज़्यादा environment का स्टैंडर्ड डिक्रीज़ होगा उतना ही ज़्यादा लोगों को हेल्थ इशू होंगे और क्या होगा, हम जिस, जिस तरह से ग्रो करना चाहते हैं उस तरह से ग्रो नहीं कर पाएँगे। तो इसलिए यही कोशिश की गई कि हम इकोनॉमिक एक्टिविटी और environment प्रोटेक्शन दोनों के बीच में क्या करके रखें, बैलेंस बना कर रखें, क्योंकि environment भी क्या देता है, environment भी तो इकोनॉमिक एक्टिविटी के लिए रॉ मटेरियल देता है, नेचुरल रिसोर्सेज देता है। तो ये दोनों एक दूसरे को बहुत सारी चीज़ें देते भी हैं और एक दूसरे को प्रभावित करते हैं। तो इसलिए ये कोशिश की गई कि किस तरह हम environment Economics की स्टडी करें इन दोनों को इकट्ठा पढ़े और इकट्ठा पढ़ के ये समझें कि इकोनॉमिक एक्टिविटी किस तरह environment को अफेक्ट करती हैं और environment जो है वो किस तरह से इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ को प्रभावित करता है। तो ये लिंकेज इसलिए हमने बनाया कि हम दोनों को इकट्ठा जो है स्टडी करना चाहते हैं। तो दोनों की environment के साथ Economics की बहुत बड़ी इंपॉर्टेंस है। अब आपको पता है कि environment जो है, environment में environment के अपने कंपोनेंट है कि environment जो है, आपको पता है environment के दो कंपोनेंट होते हैं, ठीक है। कि environment क्या होता है, हमारे चारों तरफ हम जहाँ भी रह रहे हैं वहाँ पर जो एयर, वाटर, जो भी फैसिलिटीज़ है, ये सब चीज़ हमारे environment पे काउंट होती है, ठीक है। जैसे देखो environment में क्या क्या चीज़ इंक्लूड होती है। 1986 के अंदर environment प्रोटेक्शन एक्ट जो था उसमें ये कहा गया कि environment क्या चीज़ इंक्लूड करता है। Environment include water, air, land and inter relationship which exist among and between water, air, land and human being and other creature, plant, micro organ and other property. इसका मतलब यही है कि environment प्रोटेक्शन एक्ट ने ये बताया कि जो हमारा environment है उसमें हर चीज़ आएगी, वाटर, एयर, लैंड, और इनका जो आपस में सभी का आपस में एक रिलेशनशिप भी हमारे environment में ही क्या होगा, काउंट होगा। कि वाटर का लैंड के साथ और ह्यूमन बीइंग के साथ जो रिलेशनशिप होता है वो भी हमारा environment में क्या होता है, काउंट होता है। अब जो इकोनॉमिक एक्टिविटीज़, जो भी environment होता है, environment को हम पता है दो पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। Environment के दो कंपोनेंट होते हैं, ठीक है। Environment के दो कंपोनेंट होते हैं, एक तो होता है बायोटिक, एक होता है अबायोटिक। Environment के कितने कंपोनेंट होते हैं? Environment में दो कंपोनेंट होते हैं, एक होता है बायोटिक जिसमें हम सारी जीवित चीज़ें जैसे प्लांट हो गया, ह्यूमंस आ गए, ठीक है, जो जो सांस ले सकती हैं, ठीक है, वो सारे किसमें आएँगे, बायोटिक में आएँगे, जैविक में। एक होती है अबायोटिक, इसमें हम सारा लैंड हो गया, वाटर हो गया, या सॉलिड जो कंपोनेंट होते हैं सारे वो हम इसके अंदर लेते हैं। और ये दोनों एलिमेंट, ये बायोटिक एलिमेंट और अबायोटिक एलिमेंट, इन दोनों एलिमेंट्स को जोड़ा जाता है तभी हमारा environment क्या है, बनता है। देखो बोथ ऑफ these element, कौन से, बायोटिक और अबायोटिक, आर इंटरडिपेंडेंट, एक दूसरे पर निर्भर भी हैं और एक दूसरे को इन्फ्लुएंस भी करते हैं, ठीक है। देखो अब हमने कहा अबायोटिक कंपोनेंट कौन से होते हैं। अबायोटिक कंपोनेंट के अंदर हम सॉलिड मैटर, जो भी है सोइल है, जितनी भी तरह की डस्ट होता है या सॉलिड कंपोनेंट्स, वो सारे किसके अंदर आएंगे? अबायोटिक के अंदर आएंगे। अबायोटिक के अंदर और कौन कौन सी चीज़ें आएंगी? वाटर हो गया, रिवर, लेक, पॉन्ड, ये सारी चीज़ें किसके अंदर आएंगी? अबायोटिक के अंदर आएंगी। और जितनी भी ग्रीन हाउस जो जितनी भी गैसेज होती हैं, जैसे नाइट्रोजन होगी, ऑक्सीजन होगी, वाटर होगी, ये सब क्या है? ये सारे एटमॉस्फेयर में एटमॉस्फेयर बनाती हैं। तो ये सब किसके अंदर आएगा? अबायोटिक के अंदर आएगा। तो हमने देखा कि हमने environment के दो कंपोनेंट पढ़े, एक बायोटिक और एक अबायोटिक। और सारी जो चीज़ें हैं environment की, उनको हमने दो पार्ट्स में क्या किया है? डिवाइड किया होता है। तो अब होता है बायोटिक। बायोटिक्स में आपको पता है क्या आएगा? बायोटिक कंपोनेंट के अंदर सारे लिविंग जो जीवित हैं, जो सांस ले सकती हैं चीज़ें, वो जिनके अंदर बर्थ और डेथ की जो एक करैक्टरिस्टिक्स होती है वो पाई जाती है, तो वो सारी चीज़ें क्या होती है? बायोटिक कंपोनेंट होती है। Biotic component that include all living, that it is form of life and follow the process of birth and death. जिनका जीवन और मरण संभव है वो सारी चीज़ें किस में आ जाएगी? बायोटिक कंपोनेंट में आ जाती है। इसके अंदर हम क्या इंक्लूड कर देते हैं? जितनी भी तरह के एनिमल्स होते हैं वो बर्थ भी लेते हैं, उनकी डेथ भी होती है, तो सारी तरह के एनिमल्स उसके अंदर आ जाएंगे। ठीक है, मैन, मैन भी उसका ही पार्ट होता है। ठीक है, तो जो, जो भी, जो भी चीज़ जिसके अंदर बर्थ भी पॉसिबल है और जिसके अंदर डेथ भी पॉसिबल है, तो वो सारी किसके अंदर आ जाएगी? बायोटिक के अंदर। तो हमने क्या किया? Environment को पढ़ा। Environment क्या होता है, environment में सब चीज़ों को इंक्लूड किया हुआ है। Environment के दो पार्ट होते हैं, बायोटिक और अबायोटिक। बायोटिक का मतलब और अबायोटिक में हमने किन किन चीज़ों को इंक्लूड किया। अब हम तो देखेंगे कि अब हमने देखा कि environment को भी हमने पढ़ लिया और हमने ये भी कहा कि environment और इकोनॉमिक एक्टिविटी एक दूसरे को प्रभावित करती हैं। प्रोडक्शन होगा तो पोल्यूशन होगा और पोल्यूशन होगा तो कहीं ना कहीं हेल्थ इश्यूज लोगों को होंगे। तो environment जो है इकोनॉमिक एक्टिविटी को प्रभावित कर रहा है और इकोनॉमिक एक्टिविटी environment को अफेक्ट कर रही है। और इसी रिलेशनशिप को अब हम एक diagram से समझते हैं। देखो कि किस तरीके से हमारा क्या होता है। अब ये वाला diagram, ये diagram आपको क्या बताएगा कि लिंकेज environment में और इकोनॉमिक एक्टिविटी के बीच में क्या एक रिलेशनशिप स्टैब्लिश होता है, उसको डिटेल में समझते हैं। देखो, हमें पता है कि हमारे यहाँ पर दो ही वैसे तो फोर सेक्टर economy होती है, लेकिन हम क्या मानते हैं अभी इसको समझने के लिए कि टू सेक्टर economy है। एक सेक्टर है प्रोडक्शन सेक्टर, ठीक है, ये वाला diagram आपने पहले भी किया होगा। एक है प्रोडक्शन सेक्टर जो कि गुड्स और सर्विसेज को बनाता है। एक है कंजप्शन सेक्टर कि जो कि हाउस होल्ड सेक्टर है, जो, जो भी गुड्स और सर्विसेज बनती है उसको कौन करता है? कंज्यूम करता है। तो प्रोडक्शन सेक्टर हो या फिर कंजप्शन सेक्टर, दोनों का रिलेशन किससे है? इकोनॉमिक एक्टिविटीज से है। इकोनॉमिक एक्टिविटी का मतलब कि इकोनॉमिक्स में कहीं ना कहीं प्रोडक्शन हुआ है, कंजप्शन एक्टिविटीज हुई है। तो हमने क्या किया है, दो पार्ट्स में डिवाइड कर लिया। ऊपर की सारी एक्टिविटी हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटी कहलाएगी, ये वाला हिस्सा, और यहाँ वाली जो है सारा environment, कि environment हमें क्या क्या चीज़ें देता है और इनके बीच में क्या रिलेशनशिप है। तो हमने क्या देखा कि दो ही हमारे पास क्या होते हैं, सेक्टर होते हैं। एक प्रोडक्शन सेक्टर हो गया, एक कंजप्शन सेक्टर हो गया। प्रोडक्शन सेक्टर गुड्स और सर्विसेज को बनाएगा, कंजप्शन सेक्टर कंज्यूम करेगा। और प्रोडक्शन सेक्टर जो भी रिसोर्सेज लेता है, आपको पता है क्या लेता है, लैंड लेता है, कैपिटल लेता है, एंटरप्रेन्योरशिप लेता है, किससे लेता है, हाउस होल्ड सेक्टर से लेता है। क्या करेगा प्रोडक्शन सेक्टर, क्या करेगा, हाउस होल्ड सेक्टर से जो प्रोडक्शन करने के लिए जो भी रिसोर्सेज की ज़रूरत होती है वो उससे लेता है, और बदले में क्या देता है, बदले में उसको देता है उसकी सर्विसेज का पेमेंट, कि लैंड के बदले रेंट दे दिया, ठीक है, लेबर को वेज रेट दे दी उन्होंने, फर्म ने क्या किया, वेज रेट दे दी लेबर को, एंटरप्रेन्योर को प्रॉफिट दे देगा और लैंड के बदले रेंट दे दिया। तो आपने देखा इनके बीच में इंटरडिपेंडेंसी है कि प्रोडक्शन सेक्टर ने क्या किया, प्रोडक्शन करने के रिसोर्सेज कंजप्शन सेक्टर से लिए, कंजप्शन सेक्टर से लिए, और कंजप्शन सेक्टर को इसके बदले में क्या पेमेंट करते हैं वो, कि जो भी रिसोर्सेज की पेमेंट, कि लैंड के बदले आपको रेंट मिलेगा, आप लेबर दोगे हाउस होल्ड सेक्टर तो उसको अब उसके बदले आपको वेजेस मिलेगी, एंटरप्रेन्योरशिप देते हो तो आपको प्रॉफिट मिलेगा। और इसी तरह से क्या होता है, उसी तरह से हाउस होल्ड सेक्टर का भी यही होता है। हाउस होल्ड सेक्टर क्या करता है, हाउस होल्ड सेक्टर जो भी goods and services production sector बनाता है, प्रोडक्शन सेक्टर क्या करता है, गुड्स और सर्विसेज बनाता है। तो प्रोडक्शन सेक्टर या फर्म्स जो भी गुड्स और सर्विसेज बनाती हैं सारी की सारी कौन खरीदता है, कंजप्शन सेक्टर्स खरीदता है। कंजप्शन सेक्टर खरीदता है और इसके बदले में कंजप्शन सेक्टर या हाउस होल्ड सेक्टर क्या करता है, अब आपने गुड्स और सर्विस ली है तो आप क्या देते हो, पेमेंट देते हो, जिसको हम क्या बोलते हैं, गुड्स और सर्विस की पेमेंट बोलते हैं। तो आपने देखा ये प्रोडक्शन सेक्टर और ये कंजप्शन सेक्टर एक दूसरों, एक दूसरे से सर्विसेज लेते हैं और उसकी पेमेंट करते हैं। ये तो हो गया टू सेक्टर मॉडल जो हम सिंपल Economics में बात करते हैं। अब इसके साथ हमने क्या जोड़ दिया, हमने environment को जोड़ दिया, ठीक है, हमने क्या जोड़ दिया, environment को जोड़ दिया। अब हर एक सेक्टर को, चाहे वो कंजप्शन सेक्टर हो या तो कंजप्शन सेक्टर हो या प्रोडक्शन सेक्टर हो, environment हर किसी को कुछ ना कुछ देता है। जैसे देखो हमने दो पार्ट्स में डिवाइड किया था ना, ऊपर वाला हिस्सा हमारा सारी इकोनॉमिक एक्टिविटी है, नीचे वाला सारा हिस्सा हमारा environment है, ठीक है, नीचे वाला environment है। अब देखो आप, अब आप क्या देखोगे कि प्रोडक्शन सेक्टर जो है, फर्म को environment क्या क्या देता है, पहले देखेंगे कि क्या क्या उसको देता है। जितना भी नेचुरल रिसोर्सेज होता है, जैसे ऑयल चाहिए, ठीक है, टिम्बर चाहिए, या रॉ मटेरियल जो नेचुरली environment में अवेलेबल होता है, जो प्रोडक्शन करने के लिए ज़रूरी है, प्रोडक्शन करने के लिए, प्रोडक्शन में जो भी रॉ मटेरियल environment में अवेलेबल होता है और जो प्रोडक्शन करने के लिए ज़रूरी होता है, वो सारा environment किसको देता है, environment देता है प्रोडक्शन सेक्टर को, ठीक है। और उसके बाद environment और क्या देता है प्रोडक्शन सेक्टर को, आपको पता है कि जो भी ऑक्सीजन हो गया या जो भी क्लाइमेट से रिलेटेड फैसिलिटीज़ हैं environment की प्रोडक्शन करने के लिए, तो जो रिक्रिएशनल सर्विसेज हैं, रिक्रिएशनल सर्विसेज भी क्या है, environment क्या देता है, फार्म्स को देता है, प्रोडक्शन सेक्टर को देता है। ये दो दो चीज़ हो गई कि उसने अपना स्टॉक ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज दे दिया और अपनी environment सर्विसेज भी किसको दे दी, फार्म को दे दी। अब आपने देखना है कि प्रोडक्शन जो हाउस होल्ड सेक्टर है उसको environment क्या क्या देता है। मैंने कहा कि हर एक सेक्टर को environment कुछ ना कुछ देता है। अब हाउस होल्ड सेक्टर को क्या दिया environment ने, हाउस होल्ड सेक्टर को भी दिया। अब हाउस होल्ड सेक्टर को भी क्या दिया, हाउस होल्ड सेक्टर को भी जो environment है अपनी environment सर्विसेज देता है। सर्विस तो ये भी लेगा, ये भी ले सकता है, ऑक्सीजन वाली फैसिलिटीज़ वगैरह जो है वो कौन लेता है, प्रोडक्शन सेक्टर भी लेता है, हाउस होल्ड सेक्टर भी लेता है, recreational services house hold sector भी environment से लेता है। अब ये तो हो गया कि क्या क्या चीज़ environment इन दोनों को देता है। अब environment क्या है, अब environment को ये भी कुछ देते होंगे तभी तो रिलेशन बनता है ना। अब देखो अब क्या हुआ, हाउस होल्ड सेक्टर ने जो भी वेस्ट होता है, हाउस होल्ड सेक्टर क्या करता है, अपना जितना भी वेस्ट होता है ना, जितना भी वेस्ट होता है सारा का सारा कहाँ डाल देता है, environment में डालता है। जैसे हम जो भी जो भी चीज़ कंज्यूम करते हैं, जो भी डस्ट होता है, जो भी पोल्यूशन होता है, सारा कहाँ डाल दिया हमने, हमने environment में ऐसे ही फ्री ऑफ डाल दिया। तो वो ये है सारा का सारा सिंक हो गया, सारा का सारा वेस्ट प्रोडक्ट हमने कहाँ डाल दिया, environment में डाल दिया। तो हाउस होल्ड सेक्टर ने ये किया। अब प्रोडक्शन सेक्टर भी तो यही करता है। प्रोडक्शन सेक्टर क्या करता है, प्रोडक्शन सेक्टर भी यही करता है कि अपना सारा का सारा वेस्ट मटेरियल भी क्या करता है, वेस्ट मटेरियल कहाँ डाल देता है, environment में डाल देता है, सिंक कर देता है। तो आपने देखा कि environment ने हाउस होल्ड सेक्टर को भी और प्रोडक्ट कंजप्शन सेक्टर को, दोनों को अपने नेचुरल रिसोर्सेज किसको दिए, नेचुरल रिसोर्सेज दिए फर्म को, environment सर्विसेज किसको दी, प्रोडक्शन सेक्टर को भी दी और कंजप्शन सेक्टर को भी दी। लेकिन जो हाउस होल्ड सेक्टर हो या फर्म हो, दोनों क्या करते हैं, अपना जितना भी वेस्ट होता है सारा का सारा कहाँ डाल देते हैं, वो environment में सिंक कर देते हैं। तो आपको समझ आया कि इकोनॉमिक एक्टिविटी और environment के बीच में क्या है, एक रिलेशनशिप जो है वो पाया जाता है। तो ये तो हो गया कि इंटरलिंकेज, कि क्या इनके बीच में क्या रिलेशनशिप जो है वो मिलता है। तो ये वाला, ये वाला अब यहाँ पर आपको ये diagram अच्छे से क्लियर हो गया होगा। अब थोड़ा सा और दो मिनट का टॉपिक रह गया, इसको और डिटेल में डिस्कस कर लेते हैं। अब, अब, अब एक diagram से हम ये समझते हैं कि क्या रिलेशनशिप जो है स्टैब्लिश होता है किस किस के बीच में, पोल्यूशन के बीच में और डैमेज के बीच में। कि Economics में पोल्यूशन अगर बढ़ रहा है तो क्या डैमेज भी बढ़ेगा। तो पहले ये माना जाता है कि कोई थ्रेशोल्ड इफेक्ट नहीं होता, जैसे जैसे Economics में पोल्यूशन बढ़ेगा economy में, वैसे वैसे डैमेज बढ़ेगा। क्योंकि देखो जितना ज़्यादा पोल्यूशन होता है, पोल्यूशन का लेवल जितना ज़्यादा बढ़ेगा इकोनॉमिक एक्टिविटी की वजह से, जितना पोल्यूशन इंक्रीज होगा, किसी की हेल्थ डैमेज होगी, मान लो हेल्थ भी क्या हो रही है, डैमेज बढ़ती जा रही है, ठीक है। आप ऐसी चीज़ प्रोडक्ट बना रहे हो जो पोल्यूशन बहुत क्रिएट कर रहा है, अब पोल्यूशन हो रहा है तो हेल्थ भी डैमेज हो रही है। तो देखो इधर हमने क्या लिया, पोल्यूशन ले लिया, इधर हमने क्या लिया, डैमेज ले लिया। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, ये आपको ये जो लाइन है, ये, ये 45 डिग्री की लाइन आपको क्या दिखा रही है, ये आपको दिखा रही है कि जैसे जैसे आपका पोल्यूशन बढ़ेगा वैसे वैसे आपका डैमेज भी बढ़ रहा है। तो पोल्यूशन और डैमेज के बीच में क्या है, डायरेक्ट रिलेशनशिप जो है होता है, ठीक है। कि डायरेक्ट रिलेशनशिप जो है ये क्या है, लीनियर डैमेज फंक्शन है ये वाला, और ये क्या है, पोल्यूशन फंक्शन हो गया। तो इनके बीच में क्या है, एक रिलेशनशिप जो है स्टैब्लिश होता है कि जैसे जैसे पोल्यूशन बढ़ेगा वैसे वैसे डैमेज भी बढ़ेगा, लेकिन उसकी जो रेट है वो थोड़ी डिफरेंट हो सकती है। अब है कि अब environment के अंदर डैमेज फंक्शन, अब है कि पोल्यूशन और डैमेज के बीच में रिलेशनशिप तो है, लेकिन उसमें क्या आ जाता है, किंक आ जाता है। क्या आ जाता है, किंक आ जाता है। देखो यहाँ पर हमने ओ एक्स पर पोल्यूशन ले लिया और ओ वाई पर हमने डैमेज ले लिया। ये diagram आपको दिखाता है कि जैसे जैसे पोल्यूशन बढ़ता है पहले तो वैसे वैसे डैमेज इंक्रीज, मतलब एक फोर्टी सेम रेट से बढ़ रहा है, जितना पोल्यूशन बढ़ रहा है उतना ही डैमेज बढ़ रहा है, देखो यहाँ तक। लेकिन फिर क्या होता है, एक थ्रेशोल्ड आ जाता है और उसके बाद क्या है, उसके बाद पोल्यूशन तो नहीं बढ़ता लेकिन आपका डैमेज जो है वो बढ़ता रहता है। तो क्या आ जाता है, एक थ्रेशोल्ड जो है वो आ जाता है, ठीक है। पहले तो दोनों ही सेम रेट से बढ़ते हैं, लेकिन फिर एक थ्रेशोल्ड आ जाता है, उसके बाद आपका डैमेज और उसमें क्या हो जाता है, पॉल्यूशन की जो तुलना में डैमेज जो है वो ज़्यादा रेट से बढ़ता है। पॉल्यूशन में तो क्या होता है, किंक आ जाता है, पॉल्यूशन तो रुक जाता है बढ़ना, लेकिन डैमेज बढ़ना चलता रहता है। तो ये हो गया हमारा यहाँ पर लिंकेज बिटवीन environment और economy का जो टॉपिक है वो डिटेल में डिस्कस हो गया। ये वाला, ये वाला टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है environment economics में। I hope so आपको मेरा टॉपिक समझ आया होगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसको लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना मेरे चैनल को। Thank you for watching this.